नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P for portfolio में। आज हम बात करने वाले हैं टाटा ग्रुप के स्टील सेक्टर में काम करने वाली कंपनी Tata Steel के बारे में। लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही अच्छा स्टॉक है, भारी तेजी इसमें आगे वाले दिनों में देखने को मिल सकती है। चार्ट पर हम बात करेंगे तो क्या इसे अभी खरीद लेना चाहिए कि नहीं, उसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। तो चलिए बात करते हैं Tata Steel के बारे में। तो आप देख सकते हैं कि Tata Steel का लास्ट ट्रेडेड प्राइस है टू सेवेंटी फोर रुपीज़, जो कि है three point two six percent नीचे। अगर बात करें इसके 52 वीक लो के बारे में तो वो है टू फिफ्टी रुपीज़। तो आप समझ सकते हैं कि बिल्कुल भी भागा हुआ स्टॉक नहीं है। 52 वीक हाई फाइव हंड्रेड एटीन रुपीज़ से ये 50% के डिस्काउंट पर आपको अवेलेबल है। अगर बात करें इसके टेक्निकल रेटिंग के बारे में तो वेरी बियरिश बता रहे हैं। पिवट लेवल है 276। आप देख सकते हैं नेक्स्ट सपोर्ट जो दिखाई देगा वो है 271, 269 और 264 रुपीस का। वैल्यूएशन की बात करें तो मार्केट कैप है 30,916 करोड़ और पीई रेशियो है 3.2, इंडस्ट्री का पीई है 3.98। प्राइस टू बुक रेशियो अगर आप देखेंगे तो 0.44 है, यानी कि बुक वैल्यू से आधे प्राइस पर अवेलेबल है यह स्टॉक। डिलीवरेबल्स आप देखिए, धमाकेदार डिलीवरी भी देखने को मिल रही है, 90.25% की स्ट्रॉन्ग डिलीवरी और डिविडेंड यील्ड भी काफ़ी अच्छा है 4.74% का। अब देखते हैं इसके क्वार्टर रिजल्ट्स कैसे आते हैं। तो आप देख सकते हैं दिसंबर 18 में इसका नेट प्रॉफिट 1703 करोड़ था, मार्च 19 में 2239 करोड़, जून 19 में 649 करोड़, सितंबर 19 में 3279 करोड़ और दिसंबर 19 में तो कंपनी ने लॉस बुक किया है 1249 करोड़ का। हाँ, मेरा काम है आपको दिखाना कि लॉस और प्रॉफिट दोनों होता है, लेकिन फिर भी ये कंपनी अच्छी क्यों है इसके बारे में भी बात करेंगे। तो आप देख सकते हैं मैं आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखा रहा हूँ मार्च 2020, यानी कि लेटेस्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न है। प्रमोटर्स के पास है 33.7% का स्टेक। जून 19 से अगर कंपेयर करेंगे तो थोड़ा सा स्टेक बढ़ा है और प्लेज शेयर है 3.37, एफ आई आई के पास है 13.22, टोटल डी I I है 35.96। अगर बात करें कंपनी के ओवरव्यू की तो आप देख सकते हैं Tata Steel Limited is a well diversified entity. It manufactures ball bearings, hand tools, tubes, steel wires and also operates chrome mines. The company also in the business activities of steel, ferro oils and minerals. तो आप समझ सकते हैं काफ़ी वेल डाइवर्सिफाइड कंपनी है Tata Steel, रेप्यूटेड ग्रुप की कंपनी है। अब बात करेंगे हम इसके चार्ट्स पर कि कैसा चार्ट्स हमें इसमें दिखाई दे रहा है।
तो मैं सबसे पहले आपको करंट सिचुएशन दिखाना चाहूँगा जिसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बारे में मैं बात करूँगा। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर तीन लाइन ड्रॉ की है, जिसमें से सबसे नीचे वाली जो दो लाइन है वो है सपोर्ट की लाइन और ऊपर वाली जो लाइन है, ऊपर वाली जो लाइन है वो है रेजिस्टेंस की लाइन। तो आप देख सकते हैं कि नीचे वाली जो सबसे नीचे वाली लाइन है वो है 250 के लेवल वाली लाइन, वहाँ पर उसने दो बार सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दिया है। उसके बाद इसमें थोड़ी तेज़ी देखने को मिली थी और 300 के आसपास स्टॉक पहुँच चुका था, लेकिन वापस नीचे आया। लेकिन अगर अगर आप गौर करेंगे तो आप देखेंगे 250 पर इसने सपोर्ट नहीं लिया था, इस बार इसने सपोर्ट लिया 260 के लेवल पर, यानी कि 260 का लेवल भी अब अच्छा सपोर्ट बनता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन 300 का लेवल अच्छा रेजिस्टेंस है। तो आप देख सकते हैं इसी एक रेंज में 250 से 300 के रेंज में ये काफ़ी समय से ट्रेड कर रहा है। कम से कम दो से तीन महीने हो चुके हैं कि इसी रेंज में इसे ट्रेड करते हुए। तो 300 का सपोर्ट भले ही तगड़ा है, लेकिन साथ ही साथ 250 का सपोर्ट तो बहुत ही तगड़ा है। और हाल ही की सिचुएशन देख के ऐसा लग रहा है कि 260 का सपोर्ट भी टूटना मुश्किल लग रहा है। लेकिन अगर गिरावट आती है, मार्केट्स गिरती हैं, तो ये स्टॉक भी ज़रूर नीचे जा सकता है, लेकिन काफ़ी दिनों से कंसोलिडेट कर रहा है और मार्केट प्राइस बात काफ़ी नीचे आ चुका है अपने बुक वैल्यू से, इसलिए इस पर गौर रखना भी उतना ही ज़रूरी है। ऑल टाइम चार्ट दिखाऊंगा जिसमें एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगी। तो आप देख सकते हैं कि ये कैसा स्टॉक है जो कि एक रेंज में ट्रेड करता है, कॉमोडिटी में ट्रेड करने वाला स्टॉक है, स्टील सेक्टर का स्टॉक है। कॉमोडिटी स्टॉक ऐसे ही होते हैं, एक रेंज में ट्रेड करते हैं, कुछ ती, दो तीन साल ऊपर जाएंगे फिर दो तीन साल नीचे आएंगे, उनमें कभी भी हमें लॉन्ग टर्म ग्रोथ नहीं मिलती है। ऐसा कभी नहीं होगा कि लाइफ टाइम कंपनी ऊपर ही जाता जाएगा, क्योंकि एक रेंज में ही ट्रेड करता हुआ आपको दिखाई देगा। सिर्फ Tata Steel नहीं, आप कौन से भी स्टील सेक्टर के स्टॉक को देखेंगे तो आपको ऐसी रेंज देखने को मिलेगी कि एक ही रेंज में स्टॉक ट्रेड करता है। तो अभी ये स्टॉक काफ़ी नीचे आ चुका है, इसके आसपास इसने कई बार लो बनाए हैं। आप देख सकते हैं टू सेवेंटी फोर का करंट मार्केट प्राइस है, 250, 240, 220 के आसपास कंपनी ने कई बार लो बनाया है और उसके बाद अच्छी तेज़ी देखने को मिली है। आप देख सकते हैं कभी-कभी ये 500 के ऊपर जाता है तो कभी-कभी 700 के ऊपर। तो आप समझ सकते हैं कि अपने 52 week low all time low के आसपास ही चल रहा है स्टॉक, अपने बॉटम पर चल रहा है। तो ऐसे स्टॉक को हमारे Portfolio में होना चाहिए जो लॉन्ग टर्म में हमें अच्छे पैसे बना कर दे, क्योंकि Tata Steel स्टील सेक्टर की one of the market leaders है, रेप्यूटेड कंपनी है, फंडामेंटली स्ट्रांग है, भले ही लॉस बुक कर रही है लेकिन कंपनी में रिवर्सल आता है। कंपनी जब बुरे समय में चल रही होती है तभी अगर हम उसमें इन्वेस्ट करते हैं तो ही हमें अच्छा मुनाफा देखने को मिलता है, ये आप सब जानते हैं। तो फिर से हम वन ईयर सिचुएशन देखेंगे जिसमें अब देखेंगे एक, एक दिन का चार्ट और देखेंगे इंडिकेटर्स हमें क्या बता रहे हैं। तो आप देख सकते हैं मनी फ्लो इंडेक्स काफ़ी समय से स्टेबल दिखाई दे रहा है, बल्कि थोड़ा-थोड़ा करके ऊपर भी जा रहा है। अब देखेंगे दूसरे कुछ इंडिकेटर्स, यानी कि एमएसीडी को देखते हैं। एमएसीडी में हमें कौन सा सिग्नल देखने को मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं एमएसीडी ने तो हमें कई समय पहले ही बता दिया है कि ये बाय स्टॉक है, बुलिश स्टॉक है, उसके बाद कभी भी इसमें बियरिश क्रॉसओवर देखने को नहीं मिला है। अब देखते हैं आरएसआई की सिचुएशन कैसी है। तो आप देख सकते हैं आरएसआई भी काफ़ी समय से स्टेबल चल रहा है, लेकिन अभी थोड़ा नीचे जा रहा था 46.91। अब देखते हैं कि इसका बॉलिंजर बैंड हमें क्या बता रहा है। तो आप देख सकते हैं बॉलिंजर बैंड के लोअर बैंड को टच किए हुए इसको काफ़ी समय हो गया है, लेकिन उसके बाद ये एक रेंज में ट्रेड कर रहा है और अभी इसके मीडियन के आसपास इसने क्लोजिंग भी दी है। तो ओवरऑल सिचुएशन मैंने आपको बता दी है। अब ये आपका डिसीजन है कि आपको इसमें इन्वेस्ट करना है कि नहीं। मैंने आपको प्लस पॉइंट भी दिखा दिया और नेगेटिव पॉइंट भी। प्लस पॉइंट ये है कि अपने ऑल टाइम लो के आसपास ट्रेड कर रहा है, इसी लेवल के आसपास इसने बहुत बार सपोर्ट लिया है। अगर मार्केट्स गिरती है तो 200 तक जा सकता है, बिल्कुल जा सकता है, लेकिन ज़्यादा गिरावट अभी इसमें मुझे दिखाई नहीं दे रही है। 250 का सपोर्ट स्ट्रांग है। और नेगेटिव पॉइंट ये है कि कंपनी ने लास्ट क्वार्टर में लॉस किया था, लेकिन ओवरऑल कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग है, ऐसा मेरा मानना है। बाकी आपका डिसीजन है, पर्सनल डिसीजन है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.